माधुरी की सास शोभा आँगन में झाड़ू लगाते हुए लगातार गुस्से में बुड़बुड़ा रही थी। पता नहीं ये छोटी बहू की देर तक सोने की आदत कब छूटेगी। इतनी देर तक सोना कोई अच्छी बात थोड़ी है। मैं भी कितना काम संभालूं। और ब्याह कर लाओ बड़े घर की लड़की को। मैं तो आपको सीधी सादी बिल्कुल गऊ मिल गई। रोज़ाना सुबह उठकर कितना सारा काम निपटा लेती हूँ। अब चुप भी रहेगी या अपनी अच्छाई का राग अलापती रहेगी। मुझे पता है तू घर के सारे काम कर लेती है। ओह, क्या हुआ माँ जी? आप दोनों किसकी बात कर रही हैं? उठ गई महारानी साहिबा। अरे आपने तकलीफ़ क्यों की? आपके लिए चाय नाश्ता कमरे में ही भिजवा देती मैं। कोई बात नहीं माँ जी, अब बना दीजिए नाश्ता। और चाय में थोड़ी अदरक के साथ इलायची भी डाल दीजिएगा। सुबह की चाय मज़ेदार मिल जाए तो दिन अच्छा बीत जाता है। बड़ी आई चाय नाश्ते वाली। ये सुबह की चाय का वक्त नहीं हुआ है। घड़ी की सुइयाँ दोनों बारह पर आ चुकी हैं। चुपचाप घर के काम में हमारा हाथ बटा। अब नाश्ता और दोपहर का खाना एक साथ ही करना। इतनी देर तक कौन सोता है भला? माँ जी, मैंने आपको शादी से पहले बताया था ना, मुझे अपनी नींद से बहुत प्यार है। फिर अब आप गुस्सा क्यों हो रही हो? बारह ही तो बजे हैं। माधुरी, रसोई में जाकर तुम आटा गूंथ कर रोटियाँ बना दो। तब तक मैं कपड़े धो देती हूँ। दोपहर का खाना तैयार करके दुकान भी भेजना है। इतनी सारी रोटियाँ कैसे बनाऊँगी? घर पर तो मैंने इतना काम कभी किया ही नहीं। यहाँ पर तो इतना सारा काम करना पड़ता है। अब क्या करूँ? अरे, मेरी सहेली चंदा का फ़ोन आ रहा है। जब तक ये रोटी बनेगी मैं बात कर लेती हूँ। हाँ चंदा, कैसी है? मैं? हाँ मैं तो एकदम बढ़िया। बस ससुराल का तो तुझे पता ही है, जितनी मर्ज़ी काम कर लो, सास और जेठानी फिर भी खुश नहीं होती। हाँ अच्छा अच्छा। हे भगवान, जलने की बदबू कहाँ से? ये तवे की रोटी तो जलकर खाक हो गई। माधुरी, ओ माधुरी, ये देखो माँ जी, माधुरी ने एक भी रोटी नहीं सेकी, ऊपर से रसोई से भी गायब है। माधुरी, ये क्या कर दिया तुमने? सारी रोटी जला दी और ऊपर से रमा का काम भी बढ़ा दिया। पता नहीं तुम कब सीखोगी घर का काम करना। घर के काम ऐसे नहीं होते। अब मुझे ही सारी रोटियाँ बनानी होंगी। दुकान का लड़का दरवाजे पर खड़ा हुआ है। समय पर खाना नहीं दिया तो शाम को मुझे आकर गुस्सा करेंगे। देवर जी तो कुछ कहते नहीं है, पर इनका गुस्सा तो आपको पता ही है। और ये लो, मैं तो भूल ही गई, आँगन में पापड़ सुखाने डाले थे, वो भी उठाने हैं। तुम रहने दो रमा बहू, माधुरी बहू, जाओ आँगन में से सारे पापड़ डिब्बे में भर कर रख दो। ये घर का काम करना कितना मुश्किल होता है। मैं तो जरा से पापड़ बटोरने में थक गई हूँ। मुझे तो फिर से नींद आ रही है। माधुरी को घर के काम करने की आदत नहीं थी, इसीलिए वो परेशान रहने लगी। एक दिन ये माँ जी ने सब्ज़ी खरीदने भेज दिया है, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या खरीदूं। सब्ज़ी खरीदना बहुत ही मुश्किल काम है। अरे ये तो किसी बूढ़ी ऋषि माँ को ठोकर लग गई। ऋषि माँ संभल कर, ध्यान से, क्या हुआ? आप यहाँ बैठो, आपके तो सिर पर चोट आई है। चलिए यहीं पास में एक डॉक्टर की दुकान है, मैं आपको पट्टी करवा देती हूँ।
जीती रहो बेटी, तुमने मेरे लिए इतना कुछ किया। ऋषि माँ, आपको चोट लगी थी। इस हालत में मैं आपको कैसे छोड़ सकती थी? आइए, मैं आपको घर छोड़ देती हूँ। बेटी, यहीं थोड़ी दूर पर ही मेरी झोपड़ी है, मैं वहीं रहती हूँ। माधुरी ऋषि माँ को उनकी झोपड़ी में छोड़ देती है। ऋषि माँ, ये हल्दी वाला दूध आपके लिए, इससे दर्द ठीक हो जाएगा। तुम बहुत अच्छी हो बेटी, ये गरम हल्दी का दूध पीकर दर्द में आराम आ गया। तुमने मेरे लिए इतना कुछ किया है, बोलो मैं तुम्हें आशीर्वाद स्वरूप क्या दे सकती हूँ? मांगो जो भी तुम्हारी इच्छा है। ऋषि माँ, मुझे तो बस कुछ ऐसा मिल जाए कि मैं झटपट घर का काम कर सकूँ, जिससे मेरी सासू माँ मुझसे खुश रहे। बस इतनी सी बात। मैं तुम्हें एक ऐसा मंत्र बताऊँगी जिसे बोलते ही तुम्हारे दस हाथ निकल आया करेंगे, जिनकी सहायता से तुम जल्दी जल्दी घर का काम निपटा सकोगी। क्या ऐसा सच में हो सकता है ऋषि माँ? ये तो मेरे लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। पर एक बात याद रखना, किसी ने भी तुम्हें जादू करते देख लिया तो ये शक्तियाँ तुमसे उसी वक्त छिन जाएँगी। ऋषि माँ से मंत्र प्राप्त करके माधुरी घर आ जाती है और काम के समय चुपचाप वो मंत्र को पढ़ती है और देखते ही देखते उसके दस हाथ निकल आते हैं। अब तो मैं इन दस हाथों की सहायता से घर के सारे काम चुटकियों में निपटा दूँगी। अब तो माधुरी देखते ही देखते घर के सारे काम जल्दी जल्दी खत्म कर देती थी। वाह माधुरी, तुमने तो घर का सारा काम निपटा लिया। देखो रमा बहू, माधुरी ने कितना स्वादिष्ट भोजन बनाया है। आओ तुम भी खाओ। भाभी, मैंने दुकान का टिफ़िन तैयार करके इनके और भैया के लिए नौकर के हाथ खाना भिजवा दिया है। माँ जी, अब तो आप खुश हो ना? मैंने सारा काम सही से और जल्दी निपटा लिया है। हाँ बहू, आज मैं बहुत खुश हूँ। यही तो मैं तुमसे चाहती थी। आज तो तुमने मेरा दिल जीत लिया। अब तो माधुरी रोजाना ही दस हाथ वाली बहू बनकर घर के सारे काम करने लगी। शोभा भी अब उससे बहुत खुश रहती थी। रमा बहू, माधुरी बहू कितनी समझदार और सयानी बहू बन गई है। सही कह रही हो ना? ऐसी बहू पाकर तो मेरे नसीब खुल गए। जो माधुरी कल तक घर के काम करने के नाम पर मुँह सिकोड़ लेती थी, पर आज इसने चुटकियों में सारा काम खत्म कर लिया। हम्म दाल में ज़रूर कुछ काला है। ये माधुरी इतनी आसानी से और जल्दी जल्दी घर के काम खत्म नहीं कर सकती। मुझे माधुरी पर नज़र रखनी होगी और सच्चाई का पता लगाना होगा। अगले दिन माधुरी सुबह उठकर जब अपने कमरे में मंत्र पढ़कर शक्तियों का इस्तेमाल कर रही होती है, तब रमा उसे ऐसा करते देख लेती है और माधुरी के दस हाथ देखकर वो चिल्ला पड़ती है। माँ जी जल्दी आइए, ये देखिए माधुरी को क्या हो गया। इसके ऊपर तो किसी भूत का साया है, इसके दस हाथ निकल आए हैं। ये कैसे हुआ? माधुरी बहू तुम्हारे दस हाथ कैसे उगाए? माँ जी शांत हो जाइए, घबराने की कोई बात नहीं है। वैसे भी अब ये शक्तियाँ समाप्त हो चुकी हैं। ये देखिए, अब मैं घर के काम कैसे करूँगी? इन हाथों की सहायता से मैं घर के काम जल्दी जल्दी निपटा लेती थी। माधुरी रोने लगती है और शोभा को सारी बात बताती है।
माधुरी बहू, निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं है। यदि व्यक्ति मेहनत करे तो उसके दो हाथ भी दस हाथों के बराबर ही होते हैं। रमा बहू की तरह तुम भी बहुत मेहनती हो। आज से हम तीनों मिलकर साथ काम करेंगे और धीरे धीरे देखना तुम सब कुछ सीख जाओगी। रोना बंद करो, मेरी अच्छी बहू। मीनाक्षी सब्जियों का थैला लेकर घर पहुँची। सब्ज़ी काटते हुए आज वो काफ़ी खुश थी। मुझे तो यकीन नहीं हो रहा, शाम के वक्त इतनी सस्ती सब्ज़ी बाज़ार में मिल गई। आज ये बैंगन आलू की सब्ज़ी बना लेती हूँ। अरे, इसमें तो कीड़ा है। थोड़ा थोड़ा हिस्सा काट कर साफ़ कर लेती हूँ। मुझे पता है बचत करना कितना मुश्किल होता है, पर मुझे तो करनी ही है। मेम साहब मेम साहब, साबुन खत्म हो गया है, नया साबुन दे देते। अभी पिछले हफ़्ते ही तो तुझे नए साबुन की चक्की खोल कर दी थी, तूने फिर खत्म कर दिया साबुन। ज़रूर पानी में गलने के लिए छोड़ देती होगी। ये ले, अब मैं साबुन के टुकड़े करके तुझे दूँगी, ताकि तुझे भी पता चले कि कितने दिन चलाना है। आज बुधवार है, अब अगले बुधवार को दूँगी दूसरा टुकड़ा। और ये क्या, तूने चाय का बर्तन मेरे से बिना पूछे गैस पर से कैसे उतारा? मेम साहब, वो चाय का बर्तन तो खाली था, उसमें चाय नहीं थी इसलिए मैंने गैस पर से उठा लिया। अरे, पर उसमें चाय की पत्ती तो थी ना, मैं अभी उसी चाय की पत्ती से कम से कम तीन बार चाय और बना लेती। चल, अब तूने नुकसान कर ही दिया है तो क्या कर सकती हूँ? अब चाय की पत्ती के बीस रुपए तेरी पगार में से काटूँगी। ये कहकर मीनाक्षी रसोई से बाहर चली जाती है। बहुत से कंजूस देखे, पर इन मेम साहब जैसा कंजूस नहीं देखा। मीनाक्षी हद में बहुत ही कंजूस थी। उसका पति किशोर भी उसकी कंजूसी की आदत से परेशान था। एक सुबह।
अरे मीनाक्षी, क्या कर रही हो? आज तो तुमने लंच में कोई सब्ज़ी भी नहीं बनाई। ऑफ़िस क्या लेके जाऊँगा? ये समोसे तो कल वाले हैं ना, जो तुम्हें पड़ोस में कीर्तन का प्रसाद मिला था वो। और ये तुम इन समोसों में से आलू क्यों अलग कर रही हो?
तुम मुझे समझते नहीं हो जी। ये कल दो समोसे बच गए थे तो इनके आलू निकालकर पराठे बना दूँगी। अच्छा है ना? एक टाइम की सब्ज़ी नहीं बनानी पड़ेगी।
मीनाक्षी, तुम ये क्या करती रहती हो भाई? अरे कल तुमने चावलों में से मटर बीन कर उसकी सब्ज़ी बना दी। अब कल पकोड़ों में से पनीर निकाल कर उसकी सब्ज़ी बना देना, ठीक है ना?
हाँ आइडिया तो अच्छा है। मेरी बचत हो जाएगी। कोई सब्ज़ी नहीं बनानी पड़ेगी। पकौड़ों में से पनीर निकालकर उसकी सब्ज़ी बना दूँगी। किशोर को पता था कि मीनाक्षी बहुत कंजूस है और ये सब उसके व्यवहार में शामिल है। तभी सीमा आ जाती है और काम करने लगती है। मीनाक्षी अपने कमरे में चली जाती है। अचानक एक आवाज़ से मीनाक्षी रसोई में जाती है। ये क्या किया? कप तोड़ दिया? अभी तीन महीने पहले ही ये नए कप लाई थी मैं। इस कप के सेट को अभी एक साल और चलाती। तूने सेट खराब कर दिया। तेरी इस महीने की पगार में से इस कप के पैसे काट लूँगी मैं। फिर तू आगे से कप तोड़ने में दस बार सोचेगी। किशोर मीनाक्षी का व्यवहार देखकर गुस्से में था कि उसकी कंजूस पत्नी गरीब काम वाली पर कितना दबाव डालती है, पर सुबह सुबह वो बहस में नहीं पड़ना चाहता था, इसलिए वो बिना लंच लिए ही ऑफ़िस चला जाता है। एक दिन क्या बात है सीमा? दो दिन क्यों नहीं आई तू? अब तेरी दो दिन की छुट्टी और काट कर पैसे दूँगी। मेम साहब, वो मेरे बेटे को इंजेक्शन लगवाया था तो तेज बुखार से दो दिन बहुत परेशान रहा था। इस महीने मुझे पैसों की बहुत ज़रूरत है मेम साहब। वो मेरे पति का काम नहीं है। अगले महीने काट लेना मेम साहब। देख सीमा, अगर तुझे काम छोड़ना है तो छोड़ जा, मुझे दूसरी काम वाली मिल जाएगी। पर तेरी छुट्टियों के पैसे तो मैं ज़रूर काटूँगी, वो भी इसी महीने। मीनाक्षी अपने कमरे में फ़ोन पर गप्पे मारने चली जाती है। सीमा उदास मन से रसोई में बर्तन करने चली जाती है। तभी मीनाक्षी का बेटा चिंकुल मीनाक्षी के पास जाता है।
मम्मी, बहुत भूख लगी है, कुछ खाने के लिए दे दो।
एक सेकंड सोनल, चिंकुल, मैं फ़ोन पर सोनल आंटी से ज़रूरी बात कर रही हूँ। ये स्कूल की छुट्टी हो जाए, बस पूरा दिन दिमाग खराब करना होता है। जाओ, फ्रिज में ब्रेड मक्खन रखा है, खा लो। मीनाक्षी फिर से फ़ोन पर बातें करने लगती है। चिंकुल फ्रिज में ब्रेड मक्खन ढूँढने लगता है।
ब्रेड मक्खन फ्रिज में कहाँ रखा है? आह, ये रहा। अरे ये डिब्बे में क्या रखा है? वाव नूडल्स ये खा लेता हूँ। ब्रेड मक्खन का मन नहीं है।
चिंकुल फ्रिज में रखे ठंडे नूडल्स निकालकर खा लेता है। सीमा उसे ये सब करते देख रही थी, पर वो वहाँ एक काम वाली थी। बेचारी चिंकुल को खाने से भला कैसे रोकती? अगले दिन।
मम्मी पापा मेरे पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है। मम्मी।
देखते ही देखते चिंकुल उल्टियाँ करने लगता है और कुछ देर बाद उसकी तबीयत बिगड़ने लगती है। मीनाक्षी और किशोर चिंकुल को डॉक्टर से दवाई दिलवा लाते हैं, पर पाँच दिन बाद भी चिंकुल की उल्टियाँ और बुखार नहीं रुक रहा था।
मुझे चिंकुल का ब्लड टेस्ट करना होगा, तभी पता चल पाएगा।
डॉक्टर मेरे बच्चे को ठीक कर दीजिए, पता नहीं किसकी नज़र लग गई।
डॉक्टर रिपोर्ट कब तक आ जाएगी? कल शाम तक आ जाएगी।
अगले दिन डॉक्टर बताता है।
चिंकुल को टाइफाइड फीवर हुआ है, जो अक्सर बासी खाना खाने की वजह से होता है। किसी बासी चीज़ के खाने या पीने से टाइफाइड के बैक्टीरिया पेट में जाते हैं और बीमारी फैलाते हैं। पर घबराने की कोई बात नहीं है। मैंने डोज शुरू कर दी है। कुछ दिन ठीक होने में लगेंगे। बाकी इसके खान पान का पूरा ध्यान रखना है। कुछ भी बासी चीज़ गलती से भी ना खा ले, वरना टाइफाइड का सीधा असर लीवर पर पड़ता है।
किशोर घर आकर मीनाक्षी से पूछता है।
मीनाक्षी, चिंकुल ने क्या ऐसी चीज़ खाई थी जिससे वो बीमार पड़ा? हा? तुमने ज़रूर कुछ बचा कर रखा होगा जो उसने खा लिया।
पापा मैंने जब वो फ्रिज में रखे नूडल खाए थे ना उसके बाद ही मेरे पेट में दर्द शुरू हो गया।
चिंकुल, तुमने वो फ्रिज वाले नूडल क्यों खाए? वो तो तीन दिन पुराने थे। मैंने सीमा को देने
क्या हुआ? रुक क्यों गई? बोलो बोलो। मीनाक्षी, वो नूडल्स खराब थे। वो किसी के लिए भी हानिकारक थे, चाहे हम या फिर सीमा। वो अगर नूडल्स को खा लेती तो वो भी बीमार पड़ जाती, और फिर वो छुट्टियाँ करती तो तुम उसकी छुट्टियों के पैसे काटती, वो भी बिना कारण जाने।
I am sorry किशोर, मुझे माफ़ कर दो। मेरी कंजूसी की वजह से आज चिंकुल बीमार पड़ा। अगर मैं वो बासी नूडल्स फ्रिज में ना रखती तो।
तभी दरवाजे की घंटी बजती है। मीनाक्षी दरवाज़ा खोलती है। सीमा काम पर आई थी। मेम साहब, वो आने में थोड़ी देर हो गई। चिंकुल बाबा के लिए मंदिर का प्रसाद लाई हूँ। आप चिंता मत करो। मेम साहब, चिंकुल बाबा जल्दी ठीक हो जाएँगे। और अगर आप बुरा ना मानो तो मेम साहब, ये मेरे पति से मैंने मंडी से ताजी मौसमी और नारियल पानी मंगवाया था। वो चिंकुल बाबा की तबीयत खराब है ना तो ये देना अच्छा है। मीनाक्षी ने देखा कि सीमा का कितना बड़ा दिल है। एक गरीब होकर भी उसका दिल कितना अमीर है। मीनाक्षी ने कई बार सीमा की पगार काटी, फिर भी आज वो अपने पैसों से चिंकुल के लिए इतना सब कुछ खरीद कर लाई। मीनाक्षी को अपनी गलतियों का एहसास हो गया था। उस दिन के बाद से मीनाक्षी ने कंजूसी करना बंद कर दिया और अपने स्वभाव में बदलाव ले आई। चिंकुल भी अब पूरी तरह से ठीक हो गया था। मीनाक्षी में आए बदलाव को देखकर किशोर भी बहुत खुश था।